हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो फ्रेंड्स, संडे के एक नए टेक Q&A वीडियो में फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज है संडे और संडे के इस वीडियो में मैं आप लोगों के कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के आंसर देता हूं, आपके कुछ डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करता हूं। तो चलिए करते हैं आज के क्वेश्चन आंसर शुरू। तो पहला क्वेश्चन आप पर लेते हैं रवि रेड रोज जी का। ये लिखते हैं कि around 50 inch TV with IPS panel tell some 2024 model Sony, Samsung और LG model. Ravi red rose ji देखिए, इस टाइम सैमसंग ने अपने 2024 के मॉडल लॉन्च किए हैं, एस सेवन न्यू सीरीज़ उसने लॉन्च की है, लेकिन सैमसंग के टीवी में आईपीएस पैनल नहीं मिलता है, वीए पैनल ही हमेशा मिलता है। एलजी के अभी टीवी मॉडल लॉन्च नहीं हुए हैं। वैसे एलजी ने अपनी वेबसाइट पे दो टीवी मॉडल अपडेट किए हैं, UT9040 और UT9050, लेकिन उनके बारे में कोई डिटेल अभी डिस्क्लोज नहीं की है, सिर्फ उसकी इमेजेस ही वहाँ पर उन्होंने अपडेट की हैं। कल शाम तक मैंने चेक किया था, तो उसमें हो सकता है कि आईपीएस पैनल मिले, लेकिन उनके I think दोनों ही टीवी मॉडल में 50 इंच का वेरिएंट नहीं है, 55, 65 और 75 इंच का वेरिएंट है। सोनी के टीवी मॉडल अभी नहीं आए हैं। सोनी ने अभी यूरोपियन मार्केट में अपने टीवी मॉडल लॉन्च किए हैं। इंडिया में I think अब जल्दी एक दो महीने में इनके टीवी मॉडल भी आ जाएंगे। तो अभी तो 2024 का 50 इंच का आईपीएस पैनल वाला टीवी बता पाना मुश्किल है। और हमेशा वैसे ये भी देखा गया है कि इस सोनी के और जो एलजी के 50 इंच के मॉडल होते हैं उनमें वीए पैनल ही मिलता है, तो आईपीएस पैनल मिलेगा नहीं मिलेगा वो भी अभी यहाँ पर कह पाना मुश्किल है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं सोमनाथ सरकार जी का। ये लिखते हैं कि S R thirty two inch Q L E D T V और S R forty inch T V कौन सा लेना चाहिए। सोमनाथ सरकार जी, मुझे लगता है कि आपको S R forty inch T V लेना चाहिए 32 इंच क्यू एल ई डी के कंपेरिजन में। क्यू एल ई डी टीवी में थोड़े से कलर वगैरह आपको बेटर मिल जाएंगे, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि बड़ी स्क्रीन अगर होगी तो वो आपको क्यू एल ई डी से भी थोड़ी सी बेटर लगेगी। 8 इंच का स्क्रीन साइज़ का इस, इसमें फ़र्क आ जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा फ़र्क रहता है। तो I think आपको S R forty inch T V ही लेना चाहिए, वो बेटर रहेगा। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं बिंदास पॉइंट जी का। ये लिखते हैं कि my TV also stopped working due to some power fluctuation and the technician without opening anything charge three fifty rupees for just inspection. Then he said you will need to pay for 8K for repair. After that I will get only 3 month guarantee. Also the technician told me that you should have kept the stabilizer. तो यहाँ पर इनका कहना है कि इनका टीवी पावर फ्लक्चुएशन की वजह से ख़राब हो गया। टेक्नीशियन यहाँ पर चेक करने के लिए आया, उसने थ्री फिफ्टी रुपीज़ चार्ज किया बिना कुछ टीवी को खोले हुए, और उसने बताया कि इसमें आठ हज़ार रुपये रिपेयर का लगेगा और उसमें 3 मंथ की warranty आपको मिलेगी। और टेक्नीशियन ने कहा कि आपको स्टेबलाइज़र भी लगाना चाहिए। देखिए, कोई भी ब्रांड हो, अगर टीवी warranty पीरियड में नहीं है तो विजिट चार्जेस जो है वो चार्ज करते हैं। तो एलजी का भी देखेंगे, सैमसंग का भी देखेंगे, थ्री हंड्रेड रुपीज़ उनका विजिट चार्जेस रहते हैं।
और अगर आप रिपेयर नहीं करवाते हैं तो थ्री हंड्रेड रुपीज़ अपने पास रख लेते हैं। अगर आप उनसे रिपेयर करवाते हैं तो जो भी बिल बन बनता है उसमें से वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ लेस हो जाते हैं। अगर वो लेस नहीं करते हैं, आप उनसे रिक्वेस्ट करेंगे तो वो लेस कर देते हैं, क्योंकि मैंने ऐसा आ, किया है। मेरा टीवी मैंने चेक कराया था एक बार, थ्री डी टीवी था तो उसमें उन्होंने थ्री फिफ्टी रुपीज़ मुझसे भी चार्ज किए थे और उसके बाद में जब मेरा उन्होंने पैनल रिप्लेस किया उसका जो बिल बना तो थ्री फिफ्टी रुपीज़ उसमें से उन्होंने लेस कर दिए, मेरा भी आउट ऑफ warranty था। तो देखिए ये तो विजिट चार्जेस वो चार्ज करते ही हैं, आपका टीवी डेफिनेटली warranty में नहीं होगा। पावर फ्लक्चुएशन की वजह से देखिए टीवी ख़राब हुआ है तो अगर आप पावर सप्लाई, अगर मदरबोर्ड ख़राब हुआ है, मदरबोर्ड रिप्लेस हो रहा है तब तो ठीक है, आठ हज़ार रुपये का वो लग सकता है, लेकिन पावर सप्लाई अगर ख़राब हुई है तो आठ हज़ार रुपये उसके लिए देना ठीक नहीं है। पावर सप्लाई इतनी महंगी नहीं आती है, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार रुपये तक में पावर सप्लाई बहुत ही ईजिली मार्केट में मिल जाती है। तो warranty में अगर आपका टीवी नहीं है तो आप अपने आसपास के किसी लोकल LED TV मैकेनिक से उसे चेक करवा लें। अगर पावर सप्लाई ख़राब होगी तो वो रिपेयर भी हो सकती है बहुत ही कम प्राइस में, और अगर वो रिपेयरेबल नहीं होगी तो उसको रिप्लेस किया जा सकता है बहुत ही ईजिली। टीवी की जो पावर सप्लाई है वो कहीं पर भी मार्केट में बहुत ही ईजिली मिल जाती है। मदरबोर्ड मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। पावर सप्लाई किसी भी ब्रांड की चल जाती है, बस उसका थोड़ा सा पावर की जो आउटपुट वगैरह होता है वही यहाँ पे मैच करना होता है, ज़्यादा उसमें कुछ ऐसा होता नहीं है। तो आप अपने आसपास के किसी लोकल LED TV मैकेनिक से पहले उसे चेक करवा लें। और रही स्टेबलाइज़र की बात, तो स्टेबलाइज़र अपने टीवी के साथ में लगा के रखें तो बेटर है। अगर पावर फ्लक्चुएशन आपके आसपास में होता है तो टीवी के लिए सेफ्टी थोड़ी सी उसको तो रहती ही है। तो मेरा तो आपसे यही कहना है कि आप अपने आसपास पहले इसको चेक करवा लें। अगर वहाँ से कुछ नहीं हो पाता है फिर आप ब्रांड से करवाएं, क्योंकि आठ हज़ार रुपये की कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो जाती है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं जयवीर सिंह राजपूत जी का। ये लिखते हैं कि hello sir, how are you sir, मेरा बजट रुपीज़ फोर्टी थाउजेंड है, टीवी लॉन्ग टाइम के लिए यूज़ करना है, कौन से ब्रांड का टीवी लॉन्ग टाइम के लिए चलता है, ओनली फॉर ओटीटी यूज़ करना है, please sir answer my question. Jaiveer Singh ji मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उम्मीद है कि आप भी ठीक होंगे। फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ आपका बजट है और आपको देखिए अगर लॉन्ग टाइम के लिए टीवी चाहिए तो फिर आपको एलजी, सैमसंग, सोनी जैसे प्रीमियम ब्रांड का टीवी यहाँ पर लेना पड़ेगा। यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ आपका बजट है, स्क्रीन साइज़ आपने यहाँ पर मेंशन नहीं किया है, फिर भी मैं आपको कुछ यहाँ पे मॉडल सजेस्ट कर, कर सकता हूँ। Sony forty three inch X sixty four model आप परचेज कर सकते हैं। I think ये फोर्टी थाउजेंड, फोर्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड में आपको मिल जाएगा। L G fifty inch TV purchase कर सकते हैं, L G U R seven five zero zero model जो कि आपको फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगा। और 55 इंच में अगर आपको परचेज़ करना है तो एसर वी सीरीज़ टीवी आप ले सकते हैं। अगर आपको बड़े स्क्रीन साइज़ का टीवी चाहिए होगा तो प्रीमियम ब्रांड में वो आपको आप फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ में नहीं मिलेगा, उसके लिए आपको बजट में जाना पड़ेगा। 43 इंच और 50 इंच में तो आपको फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक में मिल जाएंगे। थोड़ा सा आप बजट यहाँ पे इंक्रीज़ कर लें अगर आपको लॉन्ग टाइम के लिए टीवी यूज़ करना है। L G, Samsung, Sony इन टीवी में आप जो ओ टी टी कॉन्टेंट है वो काफ़ी बढ़िया पिक्चर क्वालिटी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, तो इनमें से आप ये जो मॉडल मैंने बताए हैं तो इनमें से आप कोई सिलेक्ट कर सकते हैं। अगला पे क्वेश्चन लेते हैं मोहम्मद अनस जी का। ये लिखते हैं कि भाई 65 D U eight three zero zero at the rate sixty six K is it a good deal और shall I buy C U eight thousand for sixty three K. Mohammad Anas ji यहाँ पर पूछ रहे हैं, सैमसंग ने जो अभी 2024 की crystal 4K UHD TV series launch की है उसका टॉप मॉडल है DU8300, उसका 65 इंच का वेरिएंट इन्हें 66,000 रुपीज़ में मिल रहा है, तो क्या ये गुड डील है? देखिए अनस जी, ये बहुत ही बढ़िया डील है। आ, आपको एक 66,000 रुपीज़ में 65 इंच का वेरिएंट मिल रहा है, तो आ, मुझे लगता है कि ये बेस्ट डील आपके लिए रहने वाली है। तो डेफिनेटली आपको यही मॉडल परचेज़ करना चाहिए CU8000 के कंपैरिजन में। DU8300 model अभी देखा तो नहीं है, लेकिन उसकी जो स्पेक्स हैं वो काफ़ी बढ़िया स्पेक्स आई हैं और टीवी का लुक्स एंड डिज़ाइन भी अच्छा है, तो आप चाहें तो ये परचेज़ कर सकते हैं। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं एट द रेट यूज़र का नाम इनका यहाँ पे नहीं आ रहा है। ये लिखते हैं कि सर मेरे पास 55 इंच स्क्रीन है, मेरे बेटे ने उस पर बॉल मार दी थी, आई थिंक ये लिखना चाह रहे होंगे, तो स्क्रीन टूट गई। अभी बोल रहे हैं कि 18,000 में warranty एक्सटेंड हो जाएगी और उसमें 3 डैमेजेस आएंगी, आपके हिसाब से लेना चाहिए ये प्लान या नहीं? देखिए यहाँ पर आपने ये मेंशन नहीं किया है कि स्क्रीन जो टूट गई है तो वो आपको पहले रिप्लेस करवाना पड़ेगी। रिप्लेस होने के बाद में एक तो आपको रिप्लेसमेंट की कॉस्ट देनी पड़ेगी और उसके बाद में आपको अट्ठारह हज़ार रुपये की warranty एक्सटेंड करवानी पड़ेगी। ये आपने यहाँ पर क्लियर नहीं किया है, लेकिन अगर यहाँ पर मेरा सोचना सही है तो अट्ठारह हज़ार रुपये warranty एक्सटेंड करने के अलग से ले रहे हैं और उसमें 3 डैमेजेस कवर करेंगे। देखिए जो डैमेजेस पार्ट होता है वो इंश्योरेंस में कवर होता है, एक्सटेंडेड warranty में वो नहीं आता है। और ये लोग बोल तो देते हैं कि हम डैमेजेस कवर करेंगे, लेकिन जब आप एक्चुअल में warranty क्लेम करेंगे तो आपको डैमेजेस कवर वहाँ पे नहीं मिलेगा। तो मुझे मैं मेरा कहना यहाँ पर आपसे ये रहेगा कि आप बिल्कुल भी अट्ठारह हज़ार रुपये उसके लिए पे ना करें। 55 इंच का एक LED TV का स्क्रीन गार्ड आप अमेज़ोन से ही परचेज़ कर सकते हैं, 5000 रुपीज़ में मिल जाएगा। आ, काफ़ी अच्छे वो स्क्रीन गार्ड हैं, उनको आप लगा लीजिए, परमानेंट आपकी टीवी की स्क्रीन सेव हो जाएगी, कभी भी डैमेज नहीं होगी, उस पर चाहे बॉल लगे या कोई भी चीज़ उस पर लग जाए। तो five thousand rupees, four thousand five hundred या 5000 रुपीज़ के अंडर में वो आपको मिल जाएगा। तो अट्ठारह हज़ार रुपये खर्च करने से बेटर है कि आप अपने पैनल रिप्लेस करवाने के बाद में वो स्क्रीन गार्ड परचेज़ कर लें। मैंने अपने 55 इंच टीवी के लिए DIY screen guard बनाया है बारह सौ पचास रुपये में। वो वीडियो भी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, खुद से ही आप टीवी का स्क्रीन गार्ड बना सकते हैं। ग्यारह सौ बारह सौ रुपये में, पंद्रह सौ रुपये में वो आपका मन बन जाएगा। उसमें आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ भी परचेज़ करने के लिए खर्च नहीं करना पड़ेंगे। आप नहीं बनाना चाहते हैं, रेडीमेड परचेज़ करना चाहते हैं तो अमेज़न से परचेज़ कर सकते हैं। लिंक उसका मैं आपको दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो अट्ठारह हज़ार रुपये warranty एक्सटेंड करने के लिए बिल्कुल भी ना दें, उसमें ये डैमेजेस कवर नहीं होते हैं। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं सुरजीत शाह जी का। ये लिखते हैं कि सर मुझे 65 inch QLED TV लेना है, मेरे पास external Apple TV and sound bar है, मुझे पिक्चर क्वालिटी और Dolby Vision and HDR ten plus support करता हो ऐसा टीवी चाहिए। मेरी नज़र में vu masterpiece आपके नज़र में कौन सा है? सुजीत शाह जी, vu masterpiece जो टीवी है वो काफ़ी बढ़िया टीवी है। vu masterpiece TV भी, भी काफ़ी अच्छा है और vu masterpiece glo QLED TV है वो भी काफ़ी बढ़िया है। मुझे लगता है कि दोनों टीवी परफेक्ट टीवी हैं। अगर इनका बजट आपका है तो डेफिनेटली आपको ये टीवी परचेज़ कर लेना चाहिए। सबसे अच्छी बात है इस टीवी की कि काफ़ी प्रीमियम टीवी है और मैं ये मानकर चल रहा हूँ कि इसमें काफ़ी अच्छी क्वालिटी के जो कंपोनेंट्स हैं वो लगे हुए हैं, क्योंकि अभी तक व्यू के काफ़ी टीवी में कंप्लेन सुनने को मिली है और भी ब्रांड के काफ़ी टीवी में कंप्लेन सुनने को मिली है, लेकिन vu masterpiece TV या फिर vu masterpiece glo QLED TV इनमें कोई कंप्लेन भी सुनने को नहीं मिली है। तो आप ये परचेज़ कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया I think ये टीवी है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं भानु प्रताप गुप्ता जी का। ये लिखते हैं कि सर मैंने एक लाख का एल जी टीवी परचेज़ किया है, कंपनी वाले फोर इयर्स एक्सटेंडेड warranty का पैंतीस हज़ार बोल रहे हैं, क्या करना चाहिए? भानु प्रताप गुप्ता जी, मैं अगर आपकी जगह होता मैं कभी भी पैंतीस हज़ार रुपये इन्हें पे नहीं करता। मैंने last to last year LG का टीवी परचेज़ किया था, L G U R eight zero four zero fifty five inch का वेरिएंट, वो एट थाउजेंड रुपीज़ चार्ज कर रहे थे थ्री इयर्स एक्सटेंडेड warranty के, मैंने उनको वो पे नहीं किए। पैंतीस हज़ार रुपये बहुत प्राइस हो जाता है एक लाख के टीवी के लिए, पैंतीस हज़ार रुपये की एक्सटेंडेड warranty ये तो I think अब बहुत ही ज़्यादा है। नॉर्मल टीवी आपका warranty में तो अभी दो तीन साल रहता ही है, जो मैन्युफैक्चरिंग warranty आती है दो साल की तो रहती है, दो साल के बाद ख़राब होता है तो आप पैंतीस हज़ार रुपये में उसको रिपेयर करवाएं। अभी तो मेरे ख्याल से तो आपको ये नहीं देना चाहिए। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं कुणाल मोदी जी का। ये लिखते हैं कि हेलो सर, मैंने अभी आपके सजेशन से L G U R eight zero four zero forty three inch T V लिया है, क्या उसमें A V to H D M I converter से सेटअप बॉक्स चला सकते हैं क्या, और उसकी वीडियो क्वालिटी कैसी आएगी एंड कौन सा A V to H D M I converter लूँ, please suggest. Kunal Modi ji, definitely A V to H D M I converter लगा के आप सेटअप बॉक्स से कनेक्ट कर सकते हैं। I think आपके पास में जो सेटअप बॉक्स है उसमें H D M I port नहीं दिया गया होगा, तो आप H D M I converter purchase कर सकते हैं। जनरली सारे जो कन्वर्टर हैं वो सेम ही अमेज़ोन पे मिलते हैं, कुछ कॉस्टली मिलते हैं, कुछ थोड़े सस्ते मिलते हैं। कॉस्टली वाले ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, वो दो हज़ार बाईस सौ रुपये की रेंज में है, चार सौ पाँच सौ छः सौ रुपये में मिल जाएंगे। वो अलग अलग ब्रांड उन पर अपना नाम छाप के बेचते हैं, बाकी वो एक जेनेरिक प्रोडक्ट है, उस पर सभी चाइना से इंपोर्ट करके अपना ब्रांड नेम छाप के उसको सेल करते हैं। पाँच सौ छः सौ रुपये में अमेज़ोन पे आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, वो आप परचेज़ कर सकते हैं और सेटअप बॉक्स कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए direct H D M I to H D M I connect करते हैं तो उसमें भी जो पिक्चर क्वालिटी होती है वो काफ़ी बेटर मिलती है। A B to H D M I आप कन्वर्ट करके देखेंगे, थोड़ा बहुत जो वहाँ पर वीडियो क्वालिटी है वो उसका लॉस आपको ज़रूर उसमें देखने को मिलेगा। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं बैक नाइन एन सिक्स सिक्स का, नाम इनका यहाँ पे नहीं आ रहा है। ये लिखते हैं कि sir vu masterpiece 55 inch Q L E D T V fifty seven thousand rupees में मिल रहा है विद थ्री इयर्स warranty, क्या ये डील अच्छी रहेगी या हाईसेंस की u seven K mini Q L E D ज़्यादा अच्छी है? आपका सुझाव मेरे लिए बहुत उपयोगी साबित होगा, प्लीज़ आप बताइए या फिर अपनी मर्जी से कोई और बताइए।
देखिए vu masterpiece glo QLED TV काफ़ी बढ़िया टीवी है। फिफ्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ में आपको ये थ्री इयर्स की warranty के साथ मिल रहा है, तो बिल्कुल आप ये टीवी परचेज़ कर सकते हैं। hisense u7k mini Q L E D के कंपैरिजन में आप vu masterpiece glo QLED TV ही परचेज़ करें, वो काफ़ी बेटर है। तो फ्रेंड्स आज की क्वेश्चन आंसर का सिलसिला यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक एंड शेयर। आपका भी कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।